हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने Vivo T1 Android busy में मैं आप जो है message send sound setting को आपना disable कैसे कर सकते हैं यानि कि off कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह message send sound setting जो है डिसेबल होने के बाद ही setting कैसे काम करती है आज के इस video में आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहाँ पे video को start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में settings पेज आपको open करना है setting पेज को अपने mobile phone में open कर लीजिए setting पेज में आपको नीचे की side आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा है यह sound and vibration का इसे आपको select करना है अब आपको sound and vibration के इस page में आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिल जागा यह message send sound का ठीक है इस option के ठीक सामने यह बटन दे रखा है इस बटन को आपको select करना है तो यह button आपका black color में off हो जाता है यानि कि आपकी message send sound setting इस तरह के से disable हो जात है आपका इस text message के app में अगर आप किसी को भी message को send करेंगे तो जब message send होगा तो आपका mobile phone sound create नहीं करेगा ठीक है तो यह setting डिसेबल होने के बाद ही setting कुछ इस तरीके से काम करती है आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको यह भी बता देता हूं कि कैसे आप इस message send sound setting को अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं ठीक है इसके लिए आपको करना क्या होगा अपने mobile phone में setting page open करना है setting page में आपको सबसे ओपर इस search आईकन आपको select करना है और यहाँ पर आपको सबसे ओपर search बार में type करना है message send sound ठीक है जो setting का name है यहाँ पर आपको पूरा पूरा type कर ठीक है इस बात का ध्यान रखने आपको spelling mistake नहीं करनी है तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जब यह option नीचे show हो जाता है इसे आपको select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको direct इस setting में आपको लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरी है इस setting को ढूंडने का